share capital को समझने के लिए थोड़ा सा एक बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा। एक proprietorship firm, for example mister X एक प्रोप्राइटर कंपनी या प्रोप्राइटरशिप स्टार्ट करना चाहते हैं, वो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं in the form of a proprietorship concern. तो जब वो अपना बिजनेस स्टार्ट करेंगे वो क्या करेंगे? सबसे पहले वो अपने बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करेंगे। जब वो अपने बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करेंगे, let's say वो बिजनेस में 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं टू स्टार्ट his business. तो as far as accounting is concern, आप जर्नल एंट्री क्या पास करोगे जब वो मिस्टर एक्स बिजनेस में 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करेंगे? आप बोलोगे सर बैंक अकाउंट को डेबिट कर दो 1 लाख रुपीस से और मिस्टर एक्स के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर दो 1 लाख रुपए से। बिल्कुल सही कह रहे हो। यानी कि जब एक प्रोपराइटर बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करता है तो हम क्या करते हैं, हम उसका एक कैपिटल अकाउंट ओपन कर देते हैं, है ना। और जब बैलेंस शीट बनेगी इस प्रोपराइटरशिप कंसर्न की, उस बैलेंस शीट में यहां पर मिस्टर एक्स का कैपिटल अकाउंट अपीयर करेगा, राइट, और बहुत सारे एसेट्स और बहुत सारी लाइबिलिटीज होंगी। This is okay. Now if I say you are to start a partnership business and there are two persons X and Y who jointly want to do business, तो वो क्या करेंगे, वो बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करेंगे as partners in the partnership firm. तो जब वो बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करेंगे, let's say mister X 50,000 rupees invest करना चाहते हैं और मिस्टर वाई 1 लाख रुपीज इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आप जर्नल एंट्री क्या पास करोगे? आप एंट्री पास करोगे बैंक अकाउंट डेबिट 1,50,000, है ना, क्योंकि टोटल मिला के 1,50,000 रुपए आए। और आप बोलोगे इसमें से मिस्टर एक्स के कैपिटल में मिस्टर एक्स के कैपिटल में 50,000 है because उन्होंने 50,000 रुपए इन्वेस्ट किए हैं, और मिस्टर वाई के कैपिटल को आप क्रेडिट कर दोगे 1 लाख रुपीस। ऐसा ही करोगे, बिल्कुल सही। ऐसा करने पर जब पार्टनरशिप फर्म की बैलेंस शीट आप बनाओगे तो यहां पर कैपिटल्स अकाउंट शो करेंगे। किस किस का कैपिटल होगा? मिस्टर एक्स का कैपिटल होगा और मिस्टर वाई का कैपिटल होगा, और बहुत सारे एसेट्स और बहुत सारी लाइबिलिटीज होंगी, तो ये बैलेंस शीट टैलिड होगी, राइट, ऐसा ही होगा। Now in case of a company, when some persons join together to form a company form of organization, आपको पता है ना, जैसे एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाने के लिए मिनिमम आपको 2 लोग चाहिए, एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाने के लिए आपको मिनिमम 7 लोग चाहिए। So when I say that we want to start a company, it can be a private limited company और it can be a public limited company. पर आप अपने मन में एक बारी पब्लिक लिमिटेड कंपनी के बारे में सोच के समझो कि एक हम पब्लिक लिमिटेड कंपनी स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें मान लेते हैं 500 मेंबर्स होंगे, है ना, क्योंकि पब्लिक लिमिटेड कंपनी में तो अपर लिमिट है नहीं। अपर लिमिट मींस मिनिमम तो आपको 7 लोगों से स्टार्ट करना है, पर maximum it can be unlimited number of members. So I say we are starting with a public limited company having 500 members. हर व्यक्ति कुछ ना कुछ पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट करेगा, जस्ट लाइक अ पार्टनरशिप और अ प्रोप्राइटरशिप। अब जब हर व्यक्ति बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करेगा तो क्या हम जब पैसा रिसीव करेंगे तो यहां पर ए कैपिटल अकाउंट बनाएं, बी कैपिटल अकाउंट बनाएं, सी कैपिटल अकाउंट बनाएं, क्या हम 500 कैपिटल अकाउंट्स ओपन कर देंगे? ऐसा करेंगे क्या? नहीं। कंपनी के केस में ऐसा नहीं होता। कंपनी के केस में हम क्या करते हैं, जो भी लोग ये 500 के 500 लोग जितना भी पैसा कंट्रीब्यूट करेंगे वो एक जॉइंट कैपिटल अकाउंट में चला जाएगा। क्या होगा? वो एक जॉइंट कैपिटल अकाउंट में चला जाएगा और उस कैपिटल अकाउंट का नाम क्या रखेंगे हम? Share capital account. तो इसका मतलब जब कंपनी में ये 500 लोग लेट से 10 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं जॉइंटली, तो हम एंट्री जो पास करेंगे वो करेंगे bank account debit 10 lakhs to share capital account. हम क्या कर रहे हैं, हम इन सभी लोगों का एक ही जॉइंट अकाउंट ओपन कर देंगे, एक ही जॉइंट अकाउंट ओपन कर देंगे जिसका नाम रखेंगे share capital अकाउंट। क्लियर हुआ? ये हमने बहुत सरल भाषा में समझा, हालांकि अभी हम इसको डिटेल में भी समझेंगे। अब हमें यह समझना है कि share capital होता क्या है, share capital होता क्या है। अब जब हम कंपनी को स्टार्ट करते हैं, समझो जब हम कंपनी को स्टार्ट करते हैं तो होता यह है कि कुछ लोग जॉइंटली मिलते हैं और वो डिसीजन लेते हैं कि हम एक कंपनी बनाएंगे। It can be private और it can be a public limited company. Now आपको पता है जब कंपनी को स्टार्ट किया जाता है तो कंपनी के कुछ डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, जिनमें से एक डॉक्यूमेंट होता है एमओए और एक डॉक्यूमेंट होता है एओए। याद है आपको, memorandum of association and articles of association. Now if you try to recall कि एमओए क्या है, तो एमओए के अंदर कुछ क्लॉजेस होते हैं, है ना, जैसे कि नेम क्लॉज, कंपनी का नाम क्या होगा, रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज की कंपनी रजिस्टर्ड कहाँ होगी, then there is object clause की कंपनी काम किस तरह का करेगी। वहां पर एक सब्सक्राइबर क्लॉज भी होता है कि कंपनी के मालिक कौन होंगे, कंपनी के मेंबर्स कौन कौन होंगे, subscription clause. And there is a share capital clause, है ना, कैपिटल क्लॉज। तो जब हम वहां बात कर रहे हैं कैपिटल क्लॉज की, तो इसको थोड़ा सा याद करो। कैपिटल क्लॉज में हम लिखते हैं कि कंपनी कितने रुपए से स्टार्ट की जाएगी, है ना, कंपनी कितने रुपए से स्टार्ट की जाएगी। तो इस क्लॉज में हम लिखते हैं कि कंपनी की जो रजिस्ट्रेशन है, है ना, कंपनी की जो रजिस्टर्ड कैपिटल होगी वो कितनी होगी। So what is registered capital और ऑथराइज्ड कैपिटल। यहां पर एक वर्ड आता है ऑथराइज्ड कैपिटल और रजिस्टर्ड कैपिटल और नॉमिनल कैपिटल। इसका मतलब क्या है कि जब हम एमओए बनाएंगे उसके सब जो share capital का क्लॉज होगा उसमें हम लिखेंगे कि कंपनी कितने पैसे से स्टार्ट की जाएगी, है ना। अब ये जो क्लॉज होता है ये मैक्सिमम वैल्यू देता है कि कंपनी मैक्सिमम कितना कैपिटल इन्वेस्ट करवा सकती है अपने मेंबर से या रेज कर सकती है लोगों से, है ना। सो if I से कि हमने एक कंपनी बनाई XYZ limited and इस कंपनी में 100 लोग हैं, यानी कि इस कंपनी के 100 मेंबर्स हैं, और हमने बोला कि जो कंपनी का टोटल मैक्सिमम रजिस्टर्ड या फिर ऑथराइज्ड कैपिटल होगा वो होगा let's say 1 lakh rupees और से let's say छोटा पड़ गया 10 लाख रुपीस। ये इसका ऑथराइज्ड share capital होगा। इसका मतलब क्या है, this is the maximum capital जो सारे लोग मिलके कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, इससे ऊपर वो इन्वेस्ट नहीं कर सकते। The question that arises, sir कभी भी क्या इससे ऊपर इन्वेस्ट नहीं कर सकते? नहीं, जब कंपनी स्टार्ट करी तो आपने एमओए में लिखा कि आप 10 लाख से स्टार्ट कर रहे हो तो आप 10 लाख तक इन्वेस्ट कर सकते हो। If you want to raise this limit to let's say 1 crore rupees और 10 करोड़ रुपीज, आप ऐसा कर सकते हो। क्या करना पड़ेगा आपको, इस क्लॉज को आपको अमेंड करना पड़ेगा या चेंज करना पड़ेगा। तो आप इस क्लॉज को चेंज कर दो और इस क्लॉज में आप इस 10 लाख की जगह आप 1 करोड़ लिख दो, 1 करोड़ की जगह 100 करोड़ लिख दो एंड सो ऑन। आप इसको वैल्यू को चेंज कर सकते हो और ज्यादा कैपिटल आप इन्वेस्ट करवा सकते हो। सो अभी हमने ये समझा कि सभी लोगों ने जॉइंटली 10 लाख रुपीस इन्वेस्ट करने के लिए एक कंपनी स्टार्ट कर दी, ठीक। सो इस टोटल 10 लाख रुपीस को हम क्या बोलेंगे, share capital बोलेंगे। क्या बोलेंगे, share capital, because ये कंबाइंड कैपिटल होगा। इसको share capital क्यों बोलते हैं? Because होगा ये कि हम इस टोटल 10 lakhs, इस total 10 lakh rupees worth of capital के छोटे छोटे हिस्से कर देंगे। हम क्या करेंगे, हम इसके छोटे छोटे हिस्से करने वाले हैं।
सो आप समझ लो कि हम इसके बहुत सारे छोटे छोटे हिस्से कर देंगे। ठीक, इन हिस्सों को, इस हिस्से को हम क्या बोलेंगे? शेयर बोलेंगे। सो टोटल जो कैपिटल है उसके हमने छोटे छोटे इक्वल पार्ट्स कर दिए। सो हमने क्या किया, इस 10 लाख के इक्वल पार्ट्स में इसको डिवाइड कर दिया। Let us से कि हमने इसको 1 लाख इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तो अगर ये टोटल 10 लाख रुपीस हैं जिसके हमने 1 लाख इक्वल पार्ट्स बनाए हैं, तो हर पार्ट को हम क्या बोलेंगे? शेयर। हर पार्ट को हम बोलेंगे शेयर। और हर पार्ट कितनी वर्थ का होगा, ये जो हर एक छोटा पार्ट है ये कितने रुपए का होगा, आप खुद सोचो। अगर आपने 10 लाख रुपए को 1 लाख छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया तो हर पार्ट 10 रुपए का हुआ ना। हर पार्ट कितने का हुआ? 10 रुपए का। तो हम क्या बोल रहे हैं अब, हम बोल रहे हैं the total share capital of XYZ limited, जो हमने कंपनी बनाई है वो कितनी है? रुपीज 10 lakhs है, which is divided into how many parts? हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया? Which is divided into 1 lakh shares. Parts को हम क्या बोलते हैं? शेयर्स ऑफ, और हर पार्ट, हर शेयर कितने वैल्यू का है? ऑफ रुपीज 10 ईच। तो ये हुआ share capital की डेफिनेशन। तो हमने क्या बोला, what is a share? तो अगर आप कंपनी एक्ट 2013 की डेफिनेशन पढ़ो शेयर की, वो बोलता है a share is a share in the share capital of a company. क्या बोलता है? A share is a share in the share capital of a company. इसका मतलब हर शेयर एक पार्ट है टोटल share capital का। तो हमें वर्ड समझ आ गया, what is a share. Share आपको एक पार्ट दे देता है किसका? Of total combined capital of company. Clear हुआ? तो हमारा जो चैप्टर है वो है कि हम इस शेयर की अकाउंटिंग कैसे करेंगे, इसको हम किस तरह से बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर जब हमने पार्टनरशिप बनाई थी तो हमने हर पार्टनर का एक कैपिटल अकाउंट बनाया था, जो कैपिटल अकाउंट हमने बैलेंस शीट में भी शो किया। सिमिलरली जब हमने प्रोपराइटरशिप फर्म को स्टार्ट किया तो हमने उस प्रोपराइटर का भी कैपिटल अकाउंट बनाया और वो कैपिटल अकाउंट भी उसकी बैलेंस शीट में शो किया। पर जब हम एक कंपनी को स्टार्ट कर रहे हैं तो हम कंपनी के डिफरेंट डिफरेंट मेंबर्स या इनफैक्ट हम शेयर होल्डर्स बोल लें, तो इनके हम सेपरेट अकाउंट्स नहीं बनाते, हम इन सभी का एक जॉइंट अकाउंट ओपन कर देते। ऐसा क्यों करते? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जब हमने प्रोप्राइटरशिप या पार्टनरशिप अकाउंटिंग करी तो हमने बोला कि पार्टनर कभी भी पैसा इन्वेस्ट कर सकता है, पैसा बिजनेस में ला सकता है, पैसा बिजनेस से विड्रॉ कर सकता है, यानी कि वो कभी भी ड्रॉइंग्स भी कर सकता है। फिर वो कभी भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज कर सकता है, वो इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स भी चार्ज कर सकता है। और इनफैक्ट अगर हम पार्टनरशिप की बात करें तो पार्टनर कभी भी सैलरी ले सकता है, तो partner can be given a salary, उसको कभी कभी कमीशन भी दिया जा सकता है, उसको बोनस भी दिया जा सकता है, है ना, और आईओसी, आईओडी और वो सारी चीजें भी होंगी। पर अगर हम कंपनी की बात करें तो in case of a company, company का और उसके मेंबर के बीच में, कंपनी और उसके मेंबर के बीच में दो ही काम होने वाले हैं। यहां पे तो देखो कितने सारे काम हुए, कभी वो कैपिटल लाएगा, ड्राइंग करेगा, आईओसी करेगा, आईओडी, सैलरी, कमीशन, इन सभी को रिकॉर्ड करने के लिए हमको एक अकाउंट चाहिए था हर पर्सन का, चाहे वो प्रोपराइटर है, चाहे वो partner X, partner Y, partner Z है। लेकिन कंपनी के केस में जो मेंबर होगा उस मेंबर का और कंपनी के बीच में कोई हर रोज का ट्रांजैक्शन नहीं होगा, कोई एवरी now and then कोई लेन देन नहीं होगा। होगा क्या उनके बीच में? दो काम होंगे। एक, वो कैपिटल इन्वेस्ट करेगा मेंबर बिजनेस के अंदर, है ना, वो कैपिटल इन्वेस्ट करेगा बिजनेस के अंदर in the form of his share contribution, और वो मेंबर प्रॉफिट को शेयर करेगा। बस मेंबर को कोई सैलरी नहीं मिलनी है, मेंबर को कोई कमीशन, बोनस, रेम्यूनरेशन नहीं मिलनी, मेंबर को कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलना, कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं, कोई ड्राइंग ही नहीं है। इनफैक्ट यहाँ पर सिर्फ दो ही काम होने हैं, एक मेंबर और उसकी कंपनी के बीच में, या जब वो कैपिटल इन्वेस्ट करेगा एक वो होना है, और दूसरा जब उस मेंबर को कंपनी से कुछ प्रॉफिट का हिस्सा मिलेगा। अब कैपिटल जब इन्वेस्ट करना है तो ये हर मेंबर का इक्वली होना है। हमने क्या बोला अभी, हमने ये सीखा ना कि शेयर तो होता है इक्वल पार्ट्स। सो चाहे ये शेयर ए के पास है, चाहे ये शेयर बी के पास है, चाहे ये शेयर एक्स के पास है, चाहे ये शेयर वाई के पास है, चाहे ये हजारों लोगों के पास है, हर व्यक्ति के पास तो 10 रुपए का ही एक शेयर होगा, और वो शेयर की वैल्यू कभी भी किसी भी बंदे के पास, किसी भी पर्सन के पास डिफरेंट वैल्यू की नहीं हो सकती है। इसीलिए हर मेंबर का जो कैपिटल कंट्रीब्यूशन होगा पर शेयर वो सेम होगा, ठीक। तो फिर जब सेम चीज है हर व्यक्ति की तो हमारे को उसका एक सेपरेट अकाउंट बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं होती। सेकंड, प्रॉफिट शेयरिंग कैसे की जाती है? प्रॉफिट शेयरिंग की जाती है on the basis of share holding, on the basis of share holding या फिर ओनरशिप।
देखो, पार्टनरशिप के अंदर हमने पार्टनरशिप डीड बनाई, उसमें लिखा कि profit sharing ratio X Y Z के बीच में कितनी कितनी होगी, उस बेस पे प्रॉफिट को बांटा जाता है, डिवाइड किया जाता है P&L appropriation के थ्रू। पर कंपनी के केस में हर व्यक्ति जितने शेयर ओन करता है उसकी शेयर होल्डिंग या उसकी ओनरशिप उस के बेस पे निकलती है। फॉर एग्जाम्पल कि कंपनी ने टोटल 10,000 शेयर्स अपने मेंबर्स को दिए, ठीक, तो कंपनी के टोटल शेयर्स कितने हैं? 10,000। अब अगर इसमें चार लोग हैं कंपनी में, ए, बी, सी और डी, और कंपनी के अंदर मिस्टर ए ने 5,000 शेयर का पैसा इन्वेस्ट किया, मिस्टर बी ने 2,000 शेयर का पैसा इन्वेस्ट किया, मिस्टर सी ने 1,000 शेयर का इन्वेस्ट किया और मिस्टर डी ने भी 2,000 शेयर का इन्वेस्ट किया, तो टोटल 10,000 शेयर इन चार लोगों के पास है, ठीक। इसका मतलब आउट ऑफ 10,000 मिस्टर ए के पास 5,000 है, इसका मतलब 50% कंपनी का मालिक कौन है? ए। 20% बी के पास है, 10% सी के पास है और 20% डी के पास है। सो शेयर होल्डिंग के बेस पे उसकी ओनरशिप या उसकी परसेंटेज ऑफ मालिकाना हक या ओनरशिप को डिसाइड किया जा सकता है। अब कंपनी जब भी किसी भी मेंबर को प्रॉफिट देगी तो वो प्रॉफिट देती है in the form of dividend. यहां पर कोई सैलरी बोनस कमीशन के तौर पर प्रॉफिट को नहीं बांटा जाता। कंपनी जब प्रॉफिट बांटती है अपने शेयर होल्डर्स के बीच में या मेंबर्स के बीच में तो वो डिविडेंड के तौर पर बांटती है। अब जितना भी डिविडेंड होगा, 50% डिविडेंड ए को मिलेगा, 20% डिविडेंड बी को मिलेगा, 10% डिविडेंड सी को मिलेगा और 20% डिविडेंड डी को मिलेगा। यानी कि डिविडेंड या प्रॉफिट शेयरिंग उनकी रेशो ऑफ शेयर होल्डिंग के बेस पे डिसाइड की जाती है। इसीलिए हम कभी भी किसी पार्टनर, किसी भी पर्सन का या किसी भी शेयर होल्डर का सेपरेट अकाउंट नहीं बनाते, हम उन्हीं सभी का एक कंबाइंड अकाउंट बनाते हैं जिसको हम share capital बोलते हैं। यहां तक क्लियर हुआ?